हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत एक बार फिर से आप सभी के अपने प्रिये चैनल पर दोस्तों आपको बता देशे अभी की सबसे बड़ी खाबर आ रही है जहां पर भारत में आतन की हमलों का खत्रा जीहां दोस्ते एडवाइजरी से भड़के कराडा ने अपने नागरी क को लेकर योगी जी का सबसे बड़ा बयान जिसके बाद ओ यह शिकावी बयान आया है दोस्तों बताएंगे अरब की जानकारी आपको तो आराम से बने दिए गार अंतितक अरभी खबरों आगे बढ़ने से पहले हमेशा कि तरह दोस्तों मानतें के बना भारत मोधी जी नेत्रित में आगे बढ़ रहा है दोस्तों और मोधी है तो हर चीज मुम्किन है तो वीडियो का भी कर दीजे लाइक चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब बैल आइकन दवाइए साथी कमेंट बॉक्स में लिख दीजेगा जै हिंद जीहां दोस्तों जलते हैं पहली और सबसे बड़ी ख़बर की तरफ जहां पर कराड़ा ने जारी कर दिया ह भारत में आतंकी हमलों का खत्रा का हवाला दिया गया है दोस्तों और एडवाइजरी से भड़क उठे केनड़ा ने ये सलाह दिया आपको बता दे क्या है पूरी बात केनड़ा ने भारत जाने वाले अपने नागरीकों को सलाह दी है कि वे सीमांत राज्यों जैसे राजिस्तान और गुजरात में ना जाए केनड़ा सरकार ने कहा है कि इन इलाकों में भूमीगत विस्फोटकों और सुरक्षा का खत्रा है केनड़ा ने अपने नागरीकों के लिए जारी एडवाइजरी में कहा है कि पाकिस्तान की सीमा से 10 किलोमीटर की दूरी तक के इला सब्सक्राइब के लिए करेट करेंगों सर्कार के पर सवाल खड़े हो यह दोस्तों केनेडा सरकार ने 27 सितंबर को अपनी वेबसाइट पर जारी गई एडवाइजरी में कहा है कि वे भारत दोरे के वक्त पूरे देश में ही साफधानी से यात्रा करें किनिडा ने अपने एडवाइजरी में कहा है कि भारत के हर इलाखे में आतंगवादी हमलों का खत्रा है यानि कि दोस्तो कहीं ना कहीं केनेडा का कहना है कि भारत पाकिस्तान बॉर्डर से दूर रहना है क्योंकि दोस्तो अब बात विवाद चाहे कुछ भी हो लेकिन इस से एक चीज तो किलियर है दोस्तो कि केनेडा को भी पता है कि भारत में अगर हमले होंगे तो वो पाकिस्तान ही करवाएगा क्योंकि भारत पाकिस्तान के बॉर्डर से दूर रहने की जारी की गई है दोस्तों नागी पूरे भारत से दूर रहने की ऐसे में पाकिस्तान आतंगवाद को पालता है दोस्तों और पाकिस्तान ही आतंगवादी हमले करवाता है इन खबरों से इन एडवाईज करती है ऐसे माता है मानते हैं कि बताइएगा जरूर और जो भी दोस्तोंικά खिलाफ हैट फैलाने की कोशिस कर रहे हैं उनके खिलाफ आपको क्या लगता है भारत को क्या कित Одem उठाने चाहिए साथ ही साथ दोस्तों वीड्यो जितनी जाद हो सके शेर कर दीजेगा चलते को और खबर की तरफ जहां पुतिन के इस फैसले ने मचाई देश में अफराद तफुरी हवाई जहाज में एक टिकट के लिए दे रहे हैं 17 से 21 लाख रुपए जी हां दोस्तों रशिया यूगरन यूद अब आठवे महीने में प हत्मकरदी आशिंग के लाम बंदी यानि आरक्षित सैनिकों की आंशिक तैनाती की गोशना पुतिन ने तीन लाख रिजर विस्ट बुले तो आरक्षित सैनिक की आंशिक तैनाती की योजना बनाई है उनके इस आदेश के बाद सही देश भर में अफराद तफुरी का तक पहुचने के लिए नीजी विमानों में बुकिंग कर रहे हैं और इसके लिए एक टिकट पर सत्रह से बाइस लाख रुपए चुका रहे हैं दगार्जियन की रिपोर्ट के अनुसार आठ सीटों वाले जेट को किराई पर लेने की कीमत असी हजार पाउंड से लेकर एक से पता साफ चलता है आप मानते की ने बताईएगा जरूर लेकिन दोस्तों युद्ध के समय में अपने देश को छोड़कर जाना ये एक प्रकार से देश भक्ती तो बिल्कुल नहीं कहलाता आपकी क्या राए है साथी साथ दोस्तों बड़ी ख़बर बता दे जहां जेशं अनुस्तिया में लंबित होने का मुद्धा उठाया है इस पर शिर्स अमयर की राजनाईगी ने कहा कि वह इस मामले के प्रति समवेतन शील है और इसे सुल जाने के लिए उनके पास योजना है ब्लिंकिन भारतियन नागरिकों के विज़ा आवेतनों के लंबित होने के लि दिनों लंदन में जब एक कॉफी शोप में गई तो ब्रिटन में रहने वाले कुछ पाकिस्तानियों ने उन्हें घेर लिया और इस घटना के कई वीडियो सोशाल मीडिया पर खूब शेयर हुए दोस्तों वीडियो में विदेशी पाकिस्तानी मर्यम औरंग जेब को घेरे सडक पर चलने लगे एक और ख़बर की बात करें दोस्तों जहां दुनिया भर में अवैद पुलिस स्टेशन खोल रहा है चीन ब्रिटेन और फ्रांस जैसे देश भी दे रहे हैं ड्रेगन का साथ बता दे चीनी सरकार ने दुनिया भर में कई अवैद पुलिस स्टेशन खो विदेशी मीडिया ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि चीने द्वारा पुलिस स्टेशन खोलने से मानवा धिकार प्रचारकों में चिंता पैदा हो गई है इन्वेस्टीगेटिव जर्नलिज्म रिपोर्टिका ने अस्थानिय मीडिया के हवाले से बताया है कि सार्वजनिक सुरक्षा भीरो यानी पीएस्बी में से संबंध कई अवैद पुलिस सर्विस स्टेशन पूरे केनेडा में फैले हैं और इन पुलिस स्टेशनों को चीन के विरोधियों को दवाने के लिए स्थाबित किया गया है रिपोर्ट में कहा गया है कि इनमें से कम से कम तीन स्टेशन के वल ग्रेटर टोरंटो एरिया में सतीत हैं दोस्तो एक और खबर की बात करें जहां पर अल जजीरा के बिगड़े बोल कहा ग्लोबल प्रॉबलम है हिंदु राष्टरवाद प्रधान मंत्री मोदी जी पर भी उगला जहर जीहां दोस्तो अल जजीरा चैनल में एक लेग छपा है जिसमें हिंदु राष्टरवाद को साती ये कहा गया है कि हिंदुतों का प्रचार पालिटिकल फिलास्फी बिल्कुल नए अंदाज में सामने आ रही है और इसकी जड़े भारतिय शहरों की गलियों में होने वाली हिंसा से जुड़ी है ये लेख सोम दीप सेन ने लिखा है दोस्तों सेन डेनमार की रास जैसा हो गया है आर्टिकल में लिखा है कि यहीं वो हट्टा कटा हिंदु गर्व और अंद देश भक्ती है जिसकी अपेक्षा हिंदु रास्टरवादी हमेशा से करते आ रहे हैं यानि कि दोस्तों फिर एक बार भारत को लेकर दोस्तों हेटी स्पीच दिया गया है दोस्त हाथ पाउं के दोस्तों इस प्रकार की खबरे चापी जा रही है और एसे में एक्षन लेना तो बनता ही है आपकी क्या राही है दोस्तों एक भारतिया नागरिक होने के नाते जवाब जरूर दीजेगा साथी साथ वीडियो को जिन्हों अब तक लाइक नहीं करना मत भूले है तो वहीं केंदर सरकार के इस फैसले का उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने स्वागत किया है दोस्तों उन्होंने कहा है कि राश्ट्र की एक तावा खंडता के लिए खतरा बने संगठन एवं व्यक्ति स्विकार नहीं है जी हाँ दोस्तों म राश्ट्र की एक तावा खंडता तथा स्रक्षा के लिए खतरा बने संगठन एवं व्यक्ति स्विकार नहीं जी हाँ उप मुख्यमंत्री केश्य प्रसाद मौरिया जी ने भी कहा कि भारत सरकार के ग्रह मंत्राले द्वारा प्रतिबंद का स्वागत करता हूं राश्ट्र विरोधी गत्ति वीदियो का परेया एवं राश्ट्र रक्षा के लिए खतरा बन चुका था प्याफाई राश्ट्र रक्षा को सर्वोच प्रात्मिक्ता देने वाला यह फैसला है से में दोस्तों भारत सरकार द्वारा लिएगा इस फैसले का क्या आप स्वागत करते हैं बताईएगा जरूर क्या बिल्कुल सही फैसला लिया गया है दोस्तों हाया नामे जबाब जरूर दीजिएगा साथी साथ आपको बताते दोस्तों जब भी कहीं कोई सही फैसला लिया जाता है वहीं पर ओवैसी का बयान उस फैसले के विरुद आता ही आता है दोस्तों ऐसा 50 को लेकर खड़ी प्रतिक्रिया दिया उन्होंने कहा कि प्याफ़ाइग की सोच का हम पहले से विरोध करते आये हैं लेकिन इस पर्रती बंद बिल्कुल गलत है उन्होंने कहा कि अपराद करने वाले कुछ ब्यक्तियों के कारियों का मतलब यह नहीं है कि संगठन को ही प्रतिबंदित किया जाए सरकार दक्षिन पंती बहुस संक्यक संगडरों पर बैन कब लगाएगी उन्हें संदक्षन क्यों दिया जा रहा है समय दोस्तों वैसी के इस सवाल का जवाब आप लोग कमेड में जरूर दीजेगा जो वैसी सवाल पूछ रहे हैं दक्षिन पंती बहुस संक्यक संगडरों पर बैन को लेकर दोस्तों ऐसे में आपका जवाब तो बनता ही और साथी साथ दोस्तों इतना ही नहीं आपको बता दे हो वैसी के बाद पाकिस्तान से भी प्याफाई बैन को लेकर सबसे बड़ी खबर है दोस्तों और सबसे बड़ा बयान दिया गया आपको बता दें कि पाकिस्तान के जनरल का बड़ा बयाना है दोस्तों नहीं कहा है कि सरकार ने भारत की सरकार ने इसको बैन लगाने के पीछे सबसे बड़ा कारण यहीं है कि वो लोग तांदरी अधिकारों का हनन करके अप तो बहुत तगड़े तरीके से ठेस पहुंचा है दोस्तो पीफाई बैन होने पर और अब पाकिस्तान की बॉखलाट निकल कर सामने आ रहे दोस्त अगर आप भी मानते हैं कि पाकिस्तान से जुड़े हर तरह के लिंक की हर तरह के कनेक्शन की जाच होनी चाहिए तो जाच होन चाहिए कमेंड में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों और ऐसे में यह थी अब तक कि सारी बड़ी खबर आपको मारी खबर कैसी लगी आशा करता हूं दोस्तों बहुत अच्छी लगी होगी अगर थोड़ी पी अच्छी लगी है तो वीडियो का भी अपने भाई आतार हमा चैनल पर जारियत अपडेट रहना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्ता में मिलते अंगली बड़ी खबर में जैंद जै भारत जै श्री राम बंदे मातर हम हर हर हर